Hello friends, welcome to my channel Saraswati teacher classes. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे त्रिकारक सिद्धांत, बहुकारक सिद्धांत एवं समूह कारक सिद्धांत। मैंने लास्ट वीडियो में बुद्धि के त्रितंत्र सिद्धांत पढ़ाए थे, जिसमें से मैंने एक कारक सिद्धांत और दो कारक सिद्धांत डिस्कस कर लिया था। और आगे मैं इसका सेकेंड पार्ट है, इसमें दूसरे अन्य कारक बुद्धि से रिलेटेड दिए गए हैं जो आज हम डिस्कस करेंगे। तो आज हम सब पढ़ेंगे त्रिकारक सिद्धांत, three factor theory, जो 1911 ईस्वी में दी गई। ये थ्योरी किसने दी? तो स्पीयरमैन ने अपने द्विकारक सिद्धांत में संशोधन करते हुए एक कारक और जोड़कर बुद्धि के त्रिकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किया। यानी इस थ्योरी को भी स्पीयरमैन ने ही दिया है। स्पीयरमैन ने अपने द्विकारक सिद्धांत में संशोधन करते हुए एक कारक और जोड़कर बुद्धि के त्रिकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किया। तीसरे कारक को उन्होंने समूह कारक यानी ग्रुप फैक्टर कहा। उन्होंने इस कारक में ऐसी योग्यताओं को स्थान दिया जो समान योग्यता से श्रेष्ठ और विशिष्ट योग्यताओं से निम्न होने के कारण उनके मध्य का स्थान रखती है। समूह कारक विभिन्न विशिष्ट कारकों तथा सामान्य कारकों के मिश्रण से अपना समूह बनाता है। थॉर्नडाइक ने इस सिद्धांत की आलोचना की है और बहुकारक सिद्धांत दिया है। यानी उन्होंने अपने द्विकारक सिद्धांत में एक और कारक जोड़ दिया। तीसरे कारक को उन्होंने समूह कारक यानी ग्रुप फैक्टर कहा। यानी बहुत सारे जनरल फैक्टर हैं और बहुत सारे विशिष्ट कारक हैं, उनको मिलने से समूह कारक बनता है। यानी जनरल फैक्टर और समूह विशिष्ट कारक जब आपस में मिलते हैं तो वो समूह कारक बनता है, यानी कि ग्रुप फैक्टर। जैसे मान लीजिए एक बच्चा है, उसमें मैथ के लिए एक जनरल फैक्टर है, एक फिजिक्स के लिए जनरल फैक्टर है, एक इंग्लिश के लिए जनरल फैक्टर है। तो जनरल फैक्टर का क्या लेवल है? मैंने बोला ना कि हर जनरल फैक्टर का लेवल अलग-अलग होता है। मान लिया ये तीन फैक्टर हैं जिनका लेवल बराबर है, तो तीनों में वो क्या है, मीडियम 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 है। तो ये सारे फैक्टर मिलके क्या बनेगा, तो ग्रुप फैक्टर बनेगा। तो इसे ही उन्होंने ग्रुप फैक्टर का नाम दिया है। थॉर्नडाइक ने इस सिद्धांत की आलोचना की है और बहुकारक सिद्धांत दिया है थॉर्नडाइक महोदय जी ने। फिर बात आती है बहुकारक सिद्धांत की, मल्टी फैक्टर थ्योरी। इसके प्रतिपादक हैं थॉर्नडाइक। थॉर्नडाइक ने अपने इस सिद्धांत में बुद्धि को विभिन्न कारकों का मिश्रण माना है, जिसमें कई योग्यताएं निहित होती हैं और ये स्वतंत्र रूप से काम करती हैं। तो ये थॉर्नडाइक जो महोदय जी जो हैं, यानी उन्होंने बोला कि बुद्धि जो है एक कारक, दो कारक या तीन कारक से नहीं बनी, बल्कि बहुत सारे कारकों का मिश्रण है।
जिसमें ये क्या हुई है, कई योग्यताएं निहित होती हैं। यानी उन्होंने माना कि बुद्धि में बहुत सारे कारक होते हैं जो एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं और सारी योग्यताएं होती हैं। तो उन्होंने मल्टी फैक्टर थ्योरी दी। उन्होंने फिर क्या किया, मल्टी फैक्टर थ्योरी दी। उसके बाद जो है नेक्स्ट थ्योरी वो है ग्रुप फैक्टर थ्योरी, जिसको कहते हैं हम समूह कारक सिद्धांत। इसके प्रतिपादक हैं थर्स्टन। थर्स्टन ने ग्रुप थ्योरी दी। तो आइए देखते हैं उन्होंने क्या बताया है इस थ्योरी में। इनके अनुसार बुद्धि न तो सामान्य कार्य को यानी जी फैक्टर का और न ही विशिष्ट कारक यानी एस फैक्टर का प्रदर्शन है, बल्कि कुछ मौलिक कारकों समूहों में कार्य करने बुद्धि का प्रदर्शन करते हैं। दो या दो से अधिक मूल कारक मिलकर समूह बनाते हैं जो व्यक्ति के किसी क्षेत्र में उसकी बुद्धि का प्रदर्शन करते हैं। तो इन्होंने नई बात कही है। उन्होंने one factor theory, two factor theory का सभी का खंडन करते हुए कहा कि कोई जी फैक्टर नहीं होता, कोई एस फैक्टर नहीं होता, बल्कि जो बुद्धि होती है वो बहुत सारे मौलिक कारकों का एक समूह है, उसके द्वारा प्रदर्शित की जाती है। दो या फिर दो से अधिक बुद्धियाँ मिलकर जो बनाया था कि समूह बनती है, यानी उन्होंने मूल कारक वर्ड यूज किया है। उन्होंने बुद्धियों के लिए क्या किया है, मूल कारक के लिए वर्ड यूज किया है। उन्होंने बोला कि जो मूल कारक है वो मिलकर ग्रुप बनाते हैं, जिसे उन्होंने ग्रुप फैक्टर का नाम दिया और वो ही बुद्धि का प्रदर्शन करते हैं। किसी भी क्षेत्र में उन्होंने क्या किया कि किसी भी क्षेत्र में उन्होंने क्या किया कि ये प्रदर्शन अपना कर सकते हैं, बुद्धि का प्रदर्शन कर सकते हैं। उन्होंने सात मूल कारक बताए हैं। तो कौन कौन सा सात मूल कारक है, तो आइए वो भी जानते हैं। इससे क्वेश्चन भी आ जाता है कि थर्स्टन महोदय जी जो थे वो कौन कौन से सात मूल कारक बताए हैं, या ऑप्शन में आ जाए कि कौन कौन से इसमें से कौन मूल कारक है जो थर्स्टन महोदय जी ने अपने थ्योरी में बताए हैं। तो इस इससे मैं कहूँगी कि आप इसको अच्छे से पढ़िएगा ताकि आपको एग्जाम रूम में आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो पहला मूल कारक है शाब्दिक योग्यता यानी वर्बल एबिलिटी। दूसरा है प्रत्यक्षीकरण यानी परसेप्चुअल एबिलिटी। तीसरा है दैशिक योग्यता स्पेशल एबिलिटी। चौथा है हमारा आंकिक योग्यता न्यूमेरिकल एबिलिटी। और पांचवा है स्मृति योग्यता यानी कि मेंटल पावर यानी याद रखने की योग्यता। मतलब कुछ भी चीज़ जैसे कुछ लोग याद रखते हैं, बहुत पुरानी चीज़ भी कितने लोगों की माइंड में वो स्टोर रहती है, उसी को मेंटल पावर कहते हैं। छठा है हमारा शब्द प्रवाह, वर्ल्ड फ्लुएंसी, जब जल्दी जल्दी बोलने की किसी को क्षमता होती है कि एकदम फराटेदार इंग्लिश बोलते हैं या फिर कोई भी लैंग्वेज वो फराटेदार बोलते हैं, उसी को क्या कहते हैं, वर्ल्ड फ्लुएंसी कहते हैं। सातवां है हमारा तर्क शक्ति यानी कि लॉजिकल पावर। ये सात उन्होंने मूल कारक बताए और मूल कारक आप मिलकर ग्रुप में फैक्टर बनाते हैं जो किसी एबिलिटी, किसी योग्यता के लिए प्रदर्शित करते हैं। उन्होंने बताया कि बुद्धि कई प्रकार की योग्यताओं का मिश्रण है जो विभिन्न समूहों में पाई जाती है, जिसे विज्ञान विषयों में के समूहों में भौतिक, रसायन, गणित तथा जीव विज्ञान, भौतिक एवं रसायन कहा जाता है। तो उन जैसे एक व्यक्ति है जो कि साइंस के लिए योग्य है तो उसका ग्रुप कैस, कैसा भी हो सकता है, उसका जो बुद्धि का ग्रुप है भौतिक, रासायनिक, गणित में क्या हो सकता है, इंटेलिजेंट हो सकता है। ये तीनों मिलकर ग्रुप बना हो या जीव, भौतिक, रसायन में हो, तो ऐसे अलग-अलग योग्यताएं मिलकर ग्रुप बना सकती हैं और उसी, उसे किसी फील्ड में योग बना भी सकती हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो जो कि था त्रितंत्र सिद्धांत हम उस दिन पढ़े थे और आज था हमारा बहुकारक जो इसमें आज हम पढ़े हैं G factor, S factor. I hope कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं फ्रेंड्स हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.